तो हमारा जो बेसिक सा इस्ट्रक्चर है अपना concept of charge के उपर है तो कुछ बात को समझना है concept of charge के उपर बाद नहीं आएंगे पहले एक चीज देख लो कि यहाँ पर एक ग्लास ठीक है इस glass rod को रब किया गया था silk cloth से किसे रब किया था सबसे पहली बात है यह history है समझ जाओगे तो पूरी के पूरी picture समझे में आगे कैसे start हो आज से 600 BC पहले कब वह था 600 BC में कोई बंदा था उसने क्या किया कि ग्लास का रॉड लिया क्या लिया ग्लास का रॉड लिया है ना को दिकत है कोई ice cream में समझ लेना इसको यह ग्लास का रॉड है क्या यह ग्लैस का रॉड है और इसको शिलक क्लोड से किसी ने रव किया किसे रव किया इसने किया नहीं समय मैं और बात यह गलास रॉड रॉड रवर किया इस तरह से कर इना आई रब करने का मतला समय रहान एक को ऐसे वोपर से पोच दिया, जिसे हम लोग पाल में इससे करता है ना, इसको ऐसे, उसके आप कागज ववेरा इची पकने रहता है, ना, तो वही किया दिया, तो इस ग्लास रोड को जब सिल्क क्लॉज से रब किया, तो देखा दोनों ही ग्लास रोड इनसरे को रिपल कर रह है ना, क्या कर रहा दिये दोनों, रिपल जब से करा रहुए, पहला ओब्देशन यही था, फस्ट ओब्देशन में यही था कि यह था कि यह ग्लास रोड को रब किया य। यह रोड से रिपेल किया, कोय दिख कkeत है, सिकेड्ड ओब्देशन जो था वो ये था, कि प्लास् जिक का रोट लिया गया है, wrapped with ठीक है? यह rabbit fur यह cat fur का सकते हो cat fur किसे क्या गया? cat fur अरवसनी यहां दिख रहा होगा तुम लोग को polythene दिख रहा है na teflon दिख रहा है क्या है yes sir yes sir, last one ठीक है? यह rubber balloon का सकते हो, लेकिन हम यहां बात कर रहा है प्लास्टिक के rod को इसको rub किया गया cat furze किसे rub किया गया? cat furze एकदम अच्छेस बात समझना रही है पहला history clear हुआ उसने प्लास्टिक रोड को rub किया cat furze जब इसको जागर के आमने सामने विरख था तो देखा इसमें भी repelence हो रहा है क्या हो रहा है यहां पर? यह भी repel कर रहा है यह बोला तू अधर जाओ यह इधर जाओ यहां तक सब को समझ आया यह सर ठीक है फिर से बात करते है हुआ क्या था पहला बंदा कोई था उसने क्या उप्जर्ब किया कि ग्लास रोड को rub किया सिर्क रोड से दूसरे बंदे ने क्या किया प्लास्टिक रोड को rub किया कैटफर से दोनों में रिपल्जन सो किया क्या किया क्या किया जी रिपल्जन रिपल्जन सो किया अब यह रिपल्जन सो करने का जगडा था यह डिफरेंट था क्यों different था समझना, इसी समय इसी एरा के पहले magnet की discovery हो चुकी थी, क्या discovery हो चुगा था, magnet में हम लोग को पता है कि North Pole होता है, यह सब को पता था, क्या क्या पता था, North Pole होता है, और South Pole होता है, और North के बगल में अगर हम North को लेकर के आएंगे, तभी यहाँ पर repulsion सो होता है, या या फिर कह सकते हैं, कि South के बगल में South को लेकर के आएंगे, तभी repulsion सो होता था, otherwise दुनिया में ऐसा कोई theory नहीं था, जिसमें की attraction, sorry, repulsion सो हो जाए, कहने का मतलब यह है, कि तु मगर North को ध्यान से बहरी बात को समझना, तब एकदम समझ में आएगा कि क्या हो राद, यहाँ पर क्या हो था, attraction, क्या होगा, attraction होगा, opposite poles है, attraction होगा, इतना बात समयर है, ना, yes sir, अभी इसी के साथ में, अगर हम इसी magnet के पास, अगर North और South के पास, iron, या nickel, या cobalt, यह तीन material को लेकर के आजा है, तब भी इसको यह attract करेगा, इनको हम pharomagnetic substance बोलते हैं, क्या उसको, pharomagn magnetic substance, एकदम समझ में आ रहा है कि कोई कस्ट है किसी को, आ रहा है, सुनो, फिर सुनो, नहीं समझ में आ रहा है, फिर सुनो, मेरी बात को जान से, क्या कह रहे हैं, पहला observation यहाँ पर, magnetic discovery हो चुकी थी, हम यह कहना चाहरे है, magnetic discovery अभी तक हो चुकी है, इसके बारे में लोग जा के साथ है, magnet के पास अगर फेरो फेरो magnetic substance, आइरन, निकल, पुबर्ट को डानेंगे, ट्रेट करेगा, साथ में एक और बात लोगों को पता था, कि अर्थ है, क्या है, यह दूब के साथ है, अर्थ है, यह अर्थ बोलो दान जी, अर्थ बोलो, रैट अर्थ, ऐसा, अर्थ के पास भी कोचिछ को रखेंगे, तो बोगो attract ही करता है, क्या करता है, इसी को क्या करता है, attract ही करता है, आर्थ भी, यह अर्थ है, यह यहिद्ट्रेक्शन हर बार हो रहा था, रिपल्जन होने के लिए, यही एक condition hold करता है, किसी को समझ में नहीं आया हो, ऐसा बात बता है, य यह रिपलजन होने के लिए एक ही मात्र दुनिया में कंडिशन था कि अब सीमिलर पोल्स के मैगनेट को लेकर आउ तो रिपलजन होगा, अधर्वाइस दुनिया में हर जगर सिर्फ अट्रेशन था, साथ है मैगनेट सिर्फ और सिर्फ फेरो मैगनेटिक सबस्टांस को अट् अब जो दूसरा फेनमेन अफजयर किया गया था यह था गि लास रॉड ग्लास रॉड को रिपिल श्येयर, लोगों को समझ है यह क्या है भाई यह साथ रजसे रिपर गयित परके शो कर सकता है, और यह तो मैगनेट भी नहीं है, तो यहां से एकदम नया पॉर्ण से बाद लोगों ने कहा है कि कही ना कही इन सब के ऊपर एक नया चीज है जो यहां से इसके उपर है उसको बोला गया चार्ज क्या बोला गया इसको चार्ज ठीक है बात इसको पॉजिटीव चार्ज पीर बोला गया कि उसको पॉजिटीव चार्ज है और प्लास्टिक के ऊपर निगेटीव कर दिया गया प्लास्टिक के उपर बोला गिया इसके निगेटी बोलने का क्या रीजन था और घ्राषस रॉड को प्लासटिक के पास लेकर आई यह है एक वारा इसको जब हम प्लास्टिक के पास लेकर गया आ जो जो पहले बोला होगा वही न तुम मानना पड़ेगा यह दोना है दुसरे को क्या करने लगा यानि के बोला गिया कि कही न कहीं ऐसा है कि आप पॉजिट जो सोरी शिमलर जो चार्ज है यह हमारा रिपल करता है और आप पॉजिट चार्ज क्या कर रहा है है ट्रेक्ट कर दो को सवाल है इलेक्रिक चार्ज क्या है किसी भी मैटर को कि इतने मैटर है दुनिया में दुषी तर एक चीज़ें होती है ध्यान सुन्दो मेरी बात दुनियां से एक होता है मैटर एक होता हैं अ अ परहसे हैं उस परफ़ एंश इसका के कूल और हर चीज़ के पास अपना कुछ ना कुछ प्रपरटी होता है उसकोते हैं इंट्रिंसिक प्रपरटी क्या कि है किसेधे की प्रोपरटी intrinsic property पर हम लोग फूब discuss किये हैं, याद करो mass हमारा एक body का intrinsic property है, दुसरा है हमारा charge, तीसरा है उसका volume, चौथा है उसका inductance, गिरोध करता है, आरे को समय है? यह इसको intrinsic property है, अगर हम बोलते कि matter है, बात समझ मैं रहा है ना? अगर कर एक matter है, तो matter मतलब होगा, तो उसके पास mass charge volume inductance होगा, ठीक है, mass के बज़ज़ से हम यह बताते हैं कि उसके पास कितना ज़्यादा inertia है, charge अगर है, तो हम यह बताएंगे तो वो electromagnetic field में हमको करके दिखाएगा, यानिक electric field में magnetic field में force experience करेगा, या फिर वो फुद electric field या magnetic field generate करेगा, यह line सबको समझ ने आया? चार्ज क्या है, एक intrinsic property है, है ना? जिसके कारण से कोई भी matter या फिर कोई भी charge experience करता है, electric force या magnetic force है ना? यह उसको experience करता है, और यह हर समय electric or magnetic phenomena, so करता है, यानि कि कि अगर इस पर हम डिसकस करेंगे जो अगरा लाइन यहां पर लिखा हुआ है ध्यान समझ रहा है यह जो लाइन दिखा है इस ध्यान से पढ़ो क्या लिखा हुआ है इस्टेशनरी इलेक्ट्रिक चार्ज प्रोड्यूसेस इलेक्ट्रिक फिल्ड ए यह अगर कोई पोजिटीव चार्ज है यह क्या करता है अपने चारोड़ तरफ इलेक्ट्रिक फिल्ड जिनिरेट करता है और अगर यही चार्ज अगर यही चार्ज अगर हमारा मूफ करने लगा किसी विलुश्टी से वैसे गोल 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 म Ronnie किरल बनाना स्टर्ट रहत तैंग कि दिदिन करता हो सब्सक्राप अला गोल गोल क्लो बनायगा कि यहां पर दो बात सीखें अब जाना कुछ नहीं सीखें बस दो बात सीखें अगर कोई चार्ज रुपा हुआ है और वही चार्ज अगर मूब कर रहा है तो वह मैगनेटिक फिल्ड जेनेरेट करता है और दो तरह के चार्ज होते है पोजिटीव और निगेटिव अगर किसी भी मैटर पर देको यह अगर न्यूटरल बोडी है तो हम गोलेंगे इसके पा पोजिटीव चार्ज है तो उसको बिचारिव गम है पोजिटीव चार्ज का मतलब गम है क्या है गम है गम नहीं है गम है उसको और ना क्या है उसको गम है किस बात कर गम है तो उसका इलेक्ट्रून लेकर भाग गया है उसके पास जो टोटल नंबर उप इलेक्ट्रून है वो कम किसी लिए उसका गम है यहां तक कोई सवाद अगर किसी के पास ज्यादा इलेक्ट्रून एक्सेसिव इलेक्ट्रून हो तो हम कह देंगे उसको निगेटिव चार्ज समझे में आया यहने कि निगेटिव चार्ज मतलब क्या है खुसी क्या है अद्धिव करें हुआ इलेक्ट्रून मिलाए है आरहे समझ में हिरहा ने की एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रून हो या टेफिसेंसी क्यों अव इलेक्ट्रोन हो इससे लिगे किसी मोश्रोंड पर चार जा गया है तो यहां पर लिखा देक्रेज Curtis य इस वाले में तो कोई दिक्कत है पहले बताओ चार्ज क्या है हमारा एक इंट्रिंजिक प्रपर्टी है हम आएंगे इंटी मैटर पे आएंगे आएंगे इसी स्लाइड में आएंगे अब यह है तुमको मिलेगा और बुले यहां ते कोई दिक्कत रिन है इंट्रिंजिक प्रपर्टी है जोकि एलेक्टी और मेंगेटिक प्रिनमन से करता है रुका हुआ चार्ज अरुएंगेटिक प्रिन ही जनेरेट करता है और इसको तो मतलब है लिखाए लिखाए कि चार्ज एक डेराइब फिजिकल कॉंटिटी है याद करो जो करेंट होता है वो याद है बड़े ते नेट चार्ज लोग पर रिटाइब चार्ज गरावर क्या हो जाएगा फिजिकल कॉंटिती है याद फिंडमिन्ट फिसिकल कॉंटिटी क्यों ठाज़ ए फिंडमेंटल । फिजिकल कॉंंटिटी कोन कोन था मास thread था । था था रूब हुड्स फिप्स सा एंप्रेचर और फिप्स सा क्रेंट तो क्रेंट हमारा fundamental physical quantity यह ना कि चार्ज क्या होगा है current पर depend कर रहा है time पर depend कर रहा है इसी दिये हम कहाते है current इक derived physical quantity है यहां quantity है derived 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 समझ में आगे बात यहां आता है चलाब अगले slider बढ़ता है अब आता है हमारे पास unit of charge, चार्ज का unit का दिखूए एक हमको slide अलग से बना पड़ा, दुनिया में इसने भर भर कर ली क्योंकि बहुत पूरा ना ये charge है तो अपने साथ हैं बहुत सारे लोगों का प्रिमिसा लेकर गया और बहुत तरह से लोगों ने इसको डिफाइन हिते ह अपने हिसाब से इसके units पड़के चले गए ठीक है, तो ये ऐसा unit भी दुनिया में चलने वाला एक कुलंब ही है जो कि हर लोग मानते हैं इसको फॉलो करके लेकिन अधर भी unit थे जिसे कि पहला हो गया फैराडे, दूसरा है हमारा state कुलंब, तीसरा है हमारा अब कुलंब है यह सब हमारा अलग अलग तरह के unit है, तो पहला तो कुलंब क्या हो गया है, तो हम कुलंब कहते हैं, एना ऐसा unit है हमारा, आरे वो समझे है ना, अरे यह कुलंब क्या हो, देखा 1 ampere into second होगा क्या, यह सर्थ, आरे वो समझे में, अब एक फैराडे क्या था, अगर मान लोग क कहीं पर पहली एक बैग लिये, क्या लिये है लिए, इस बैग में हम एक मोल इलेक् क्यान डाल दिया है, एक मोल इलेक्ट्रों डाल दिया है, इस फीस वा समाझे मारा यहा है, फ्लाओ इसकाare हैूंड, 96,500 परिक थह आरिवसमें एक मोल इलेक्ट्रोन किसी बैग में डाला हुए एक मोल मत्वा समाझ महा रहा है 6.022 x 1023 इलेक्ट्रोन याने कि इस बैग में ट्रिलियन ओफ ट्रिलियन इलेक्ट्रोन डाल दिया है भर करिफेर उसका चार्ज कितना जागा हो जागा 96500 कुलम के आसपास में जिस पूरे प्रोड़क्ट को बोला गया एक फैराडे क्या बोला गया आरि बस बजमें आप देखो इसको इसको मुल्ट्रोन का चार्ज कितना होता है तो 1.619 होता है नो उसको 6.022 इतना से मुल्ट्रिप्लाइ कर लिए आ गया 96325 इतना से मुल्ट्रिप्लाइब शाथा है ने जिस पूरे ले ले लेते हैं यह को सिप्लिसिटी नांका इंगरे जीन तुलोंका पता है इस वालन है हुँ सभ्डोब के बारबर रहता है यह कुलंब लिए यह अग स नोग लोग पढ़ेंगे समझ में आρη अव next मुलभ्स क्यूंक है यह याद रखना को क्यों है नहीं है इसंस का आरे उसमें एक state column कैसे define किया गया तो उसको समझ नहीं दो किसे define किया गया है कि अगर माल लोग कहीं पर यहां पर हम एक विचार्ज क्यू रग दिये और यहां पर विचार्ज क्यू रग दिये और दोनों के बीच का distance हम एक cm कर दिये और दोनों पर देखे कि फोर्ज कितना लग रहा है एक एक डाइन का लग रहा है कितना लग रहा है के लिचार्ज होगा इस जी अ कि भी है किन्या पर यह पर थे खाया रहा है कि तो किन्हें यह तरह सब्सक्राइब को कि इन अग अगक में क्या कि हम यहां पर एक charge क्यूंट हरण हर तो कि दो नों के बीछ का distance रखे 102 से cancer में कि हम देखे कि दोनों sa 104 लाटिक संपर्से यह एक और peng आइसा कुम गड़ेंद फूर्स यह लटेशना तो चार्ज रखें यह हमारा एक स्थेट गूलम के बराबर है को सवाल ना सर्थ और यह भी आ गया इसको टेन आव यह का मुझा बोलते जो के तेन को लाम के बराबर होता है इसा को कर ले ना इसको आगे बढाते हैं इस पूरे स्लाइड में अच्छा टैमिंशन क्या जाए इ तो अब आप बात करते हैं ड्राइबो एल्प्रिक सीरीज के अबर जहां से हम स्टार्ट किया फे डिसकस करना तो यह एक सीरीज बनाया गया जो नोगों ने बनाया तो इस तर पेडुला की कुछ मेट्रियल दिखाला इसमें कि देखा गिला सिर्फ गलास और प्लास्टिक क प्लाइबो तो यह जी जाए थी जी दिखर भाग में बहुत सारे से मिट्रियल को देखा गया जो कि कि ऐसा प्रॉपरेटी हो कर रहा ठीक है कोई अपने मैट्रियल से अपने बाडी से जयादा इलेक्ट्रान निकाल रहा था किसी मिए निकलता नहीं था वो एक्सप्ट ही क गाड़ी मेरा एक्सिडेंट कर गया है नहीं गाड़ी हो गया था मेरा इंसुरेंस का वो हेलिकॉप्टर वाला तो फिर दिक्कत हो गया ना येस सर, येस सर, क्या हो क्या हो सर अब आगे बढ़े येस सर, ये ग्लास, ऐसे ऐसे मेट्रियल को देखा गया कि इस पे अलग अलग तरह से चार्ज चाड़ रहा था ठीक है इस तरह से करेंगे, याद करूँ एक पढ़े थे हम लो ग्लास 9 के आटेंट का, 9 में पढ़े थे ये सरीज पढ़े थे क्या, आइसा कुछ, क्याद है, येस सर, आइसा सर, आइसा ही सरीज था है, का, न, अ, सीए से कुछ था, आइसा कुछ था ये क्याद है? तो उसी तरह के सीरीज बनाए गया किसी में जादा ये पोजिटीव, इस तरह के सीरीज बनाए गया जिसको ट्राइबो एलेक्टिक सीरीज कहा है और ये स्वाल जाँ गया है जाद गया जा गया गया है ये बात वही है पुरा के पूरा गाना वही लिखा गया है इस पर इस पर इसको करें खोड़ दें बात समझ मारा गया है यही जीज बनाए गया तो कुछ सवाल है भदाओ यह देखो पसंदा रहा है यह दोनो प्लस-प्लस है रिपल कर रहा है दूर हटो तब बात करें प्रोपर्टी अब चार्ज कर रहा है तो लाइक चार्ज है यह दोनो दूर हटो निजदीक आजाओ लाइक चार्ज रिपेली जएधर लाइक चार्ज एधर अर्जो अभी हम डिसकस कर रहे थे हम उसी पर बात कर रहे तो याद रखना रिपल जान पूरे अच्छे समझा चुके है रिपल जन क्यूं होगा इपला चुके है ना कि यह दो चार्जड बोडी के बीच में भी एट्रेक्शन हो सकता है अगर यहां पर मैनस है तो भी अट्रेक्शन होगा लेकिन अगर यहां पर चार्जड है और यह अंचार्जड है सबसे वियर्ड यही है जो हम लोग नेक्स्ट क्लास में सीखेंगे तब भी अट्रेक्शन होगा ऐसे अगर हम तुमसे बात कुछे या फिर ओपिस्टी निगेटिव चार्जड कर दें और यहां पर एक अनचार्जड बोडी रगए तब भी क्या होगा एट्रेक्शन होगा पर उपा आऊ यहां शरन चाइज मतलब निट्र ना आजी नुट्रल नुट्रल यह ट्रेक्शन होता है कैसी होता है करए ये चांट काहल हम जाग कर ले हैं इसको छोड़ दिये दिये और ऐसा होता है भी ये माल ले ये अगर ऐसा होता है तो हमको पता है एड डियक्ष नियुदेटिव करना पड़ेगा रिपलजन सीमलर चार्जद करके के साथ नहीं है ना यही दो यह जो रिपल्जन है इस ही समझ पाएंगे कि हां चार्ज है उसमें कि पलस रहे या मैनस रहे एट्रेक्शन होता है या पिर माल में अंचार्ज रबॉट दी यह तब यूथ अट्रेसन ही होता ने ग्रेफ इसमा अट्रेक्शन वोलो अट्रेक्शन होने से कहीं से अधी तुम बता दो के हम कह सकते कि इसमें चार्ज है कि नो सर्थ हमको किस पर भोकस करना पड़ेगा रिपल जन पर एक सिंपल सा बोड में पुस्टन आएगा कि ट्रू टेस्ट क्या है इल्ट्रिफिकेशन का क्या तुम लोग सम्झा पाओगे सबर्ट वर और है अगला हे हमारा चार्ज एक companion है नहीं त parlarkell श्म encantat अटम करते हैं कि यहाँ पर किसी एक जगह पर यहाँ पर माइनस में 5 कुलम्ब चार्ज है, कहीं पर प्लस में 4 कुलम्ब चार्ज है, माइनस में 8 कुलम्ब चार्ज है, माइनस में 25 कुलम्ब चार्ज है, तो पुछे का यहाँ पर नेट चार्ज कितना है, क्या गरना है, सब को simply add कर लें, तो माइनस में 5 कुलम्ब, पलस 4 कुलम्ब, मा कितना हो जाएगा देखो तो 20 और माइनस में 4 I think 16 कुलंबार है क्या देखो तो अब है हमारा अगला जो पिक्चर है वो हमारा है अगला जो स्लाइड है वो हमारा चार्ज ट्रांसफरेवल होता है ना अगर हम एक बॉड़ी को दुसरे बॉड़ी के साथ में कॉंटेक्ट में लाते हैं तो चार्ज हमारा ट्रांसफर कर जाता है ना एक बॉड़ी से दुसरे बॉड़ी में ट्रांसफर कर जाता है चार्ज सपोस करते हैं हमारे पास एक स्फेयर है ना एक स्फेयर है एक कंड़क् इसके नियर्बाई में बगल में कोई Charged Rod लेकर के आये हैं। इस पोजिटिव चार्ज है यहां से। इस पोजिटिव का मतलब क्या हो गया है। यहां पर Deficiency of Electron है क्या। पोजिटिव मतलब बिचारे के पास गम है। यह तो हम लोग पहुता है। इसके पास deficiency of electron है इतना बात समझेना रहे ना इसको अगर हम इससे contact में लेक्ट इसको सटा देते हैं तो यहां पर क्या है कि यहां पर अगर हम बोलने कि नीट्रल है initially neutral था क्या है इसका मतलब क्या है इसका मतलब net 40 है यही सुरात बताए था अगर कोई बोली नीट्रल है इसका मतलब क्या हो गया कि नेट इलेक्ट्रोन जो है वो नेट प्रोटोन के बराबर है यह न है कहने का बत्र है न है कि जितना इलेक्ट्रोन है उसके पाज उतने प्रोटोन है और यहाँ पर हमको दिख रहा डिफिसेंसी ओप इलेक्ट्रोन है अब इसको समझने के लिए सीपल सा argument समझ सकते हो जो बताया गया वो आज के लिए गलत है यह बाद को point out करें क्या है क्या है Charge is collude क्या बोला गया इसको क्कूछ। को दिख रही है ना क्या क्या हैmak अब सत्रुट कान freestyle को मा intent नर्या is flow that is that means charge can flow flow करेगा कहा सका तक from higher potential higher potential to lower potential तो एलिकत है सपोज करो की एक है हमारे पास Niagara Falls है क्या है जो सुन भी निखी सब्सक्राइब नियागरा Falls का नाम सुनाए जी नियागरा Falls का नाम नहीं सुने हो अरे पहाड पर जो होता है पानी गिरता है जो जरना और न बोलते हैं अरे अमिरका में है इसको पता है तो यहां पर से देखो यह क्या है कि पानी उपर से नीचे गिर रहा है पानी अगर उपर से नीचे गिर रहा है इसका मतलब क्या हुआ यहां पर जो पानी है इसका पोटेंशल जादा है एकदम बात नहीं समझने है और यहां पर क्या है लोवर पोटेंशल हुआ कि नहीं हुआ यह से नहीं है कि पानी इसे जा रहे है उच्छा से निचे की तरफ जाता है न हम क्या बोल देंगे वाटर कैन अगर निवल तो लोवर लेबल मतला अगर पोटेंशल तो लोवर पोटेंशल That's why charge also flows from higher potential to lower potential. ऐसा लोगों ने माना. कोई सवाल? No, sir. अगर देनिसनली बोला गया कि charge is fluid. इसी दिए. तो जब हम यहाँ पर भी कहा रहे हैं कि charge यह positive charge है, तो charge का flow इदर से इदर की तरफ हुआ. Charge flow इदर से इदर हुआ. लेकिन एक्चुली में जब हमको अब पता है कि क्या flow करता है, वो तो इलेक्ट्रोन है. इलेक्ट्रोन ही दर से दर की तरफ खुआ करता है. जब हम बोलते हैं कि positive charge है, मतलब वो higher potential पहर है. अरे वो समय है, अगर कोई neutral है, तो मुसको बोलते है zero potential पहर है. neutral है मतलब, zero potential हुआ. अगर को तहाए से low की तरफ charge flow किया कि ने किया? अरे परदू, समझ में नहीं है आया से, उड़ी है से, दुआ उड़ी है से, फिर से बता दे, फिर से बोल दे, देखो, यहां पर deficiency है, इलेक्ट्रोन का मतलब इसको गम है, और positive charge को बोला गया, higher potential. neutral को बोला गया, zero potential, जब बोलने वाले को हम नहीं बोल सकते कुछ है, तो हम रोपने सकते हो, उन्होंने मन लिया, assume कर लिया, यह assume करने वाला चीज है, potential energy क्या है? इसको बोलना चाहते हो, जिन्होंने पहली बार बोला, उन्होंने ऐसे ही बोला, मन लिया, कोई दिकत है यह आता है? खलएट, लेकल थच करते हो, लेकिन हम को यह बात फील होरह रहा है, कि जो इसझिए ड्रों हमको इ稻गओ नवी किसे चल रहा है, उन्हों से ही किति ओना? sir! yut सर नोट्स में तुम लिखावा आया हुआ है कि निट्रल से सर वो पॉस्टिब है इसक्राइब तो लिखतो रहे रहे है इसक्राइब इसक्राइब यह क्या है तुम्हारा अगर के लिकप्र सब्सक्राइब जो क्की खुआ है तो यह क्योंना इक लिखतो क हमलेगoking तो पीन ही जिरिव से जादा हम विखतो अरे पापी इंसानों निंघह संक यह सिंघ मा जो हूए वह जीरो से पॉजटिव कि तरफ चार जो फोज़तिव से जीरो की तरफ आ रहा है यह पोजिटिव से निंगेटिव की तरफ जा रहा है, हाई से लोग की तरफ जा रहा है, यह पोन हर समय निगेटिव से, इस सर्जी उदर जा रहा है, हाई न, कोई सवाल? No, Sir. पूरा प्रोसेस समझ में आया? Yes, Sir. Yes, Sir. अब यह बढ़ा है? Yes, Sir. तेक. अब है मारा चार्ज गंजर्व होता है, चार्ज नैदर भी क्रेटेड नौर भी दिस्प्रॉइड उनिवर्स का हम लोग बांदते हैं कि चार्ज जो है, जितना है, उतना ही था, वही है, वही रहेगा टाइप का है तो इसी ट्राइप का चीज है यहाँ पर, लेकिन चार्ज एक का व्र् defeat, पर बात कर रहा है, तो पहला चीज हम लोग देख लिता है, ट्रांसफर ओफ चार्ज के उपर, यह ना, हम यहाँ पर तीन चार्ज से नहीं कर सकते हैं, हम लिए हैं बहुत तरह से हम लोग चार्ज हो लिए ही कर सकते हैं उसके स्थ usual से पर बात जो भी हम पीछे एक का अंडिशन हमने तिखा भी रहते हैं चार्ज टॉंसपर केसे कर रहा है ना यह ना था मेरा पॉजिटीव है और यह जीरो पॉजिशन करता हमने दोनों को एक कंड़क्टिंग वायर से करेंट कर दिया क्या हुआ कि यहां पर यह मेरा क्या है हाईयर है यह लूर है तो इसे क्या होगा फुलो और ऐसे क्या फुलो करेगा बता सकते हो हाईयर से लूर है हमको इसमें इसमें उपर वाला में याने ए से बी पाथ में क्या फुलो करेगा चार्ज सी से डी पाथ में क्या फुलो करेगा ए से बी पाथ में क्या जा रहा है ? ए से बी पाथ में आई से हाँ, चार्ज पॉजिट्टिव से हाँ, that's a q, ना, that's a charge moving from higher potential to lower potential, but electron flows from this side to this side, इतना समझ में आगे सबको ? होगा क्या यहां पर यहां पर तब तक यह होते रहेगा जब तक कि दोनों का कि चार्सरी नहीं होगा अगर तक है शोजय करो कि अगर एक कंटेणर ले लिए रहना इस तरह ठीक है कि बड़ा ऊसे इसमें पानी सुर्वात में यहां तक भरा हुआ है बाद में यहां तक बरा को और बीच पे हमने एक टैप लगा दिया है क्या फील हो रहा है मेरा बात येस सर अब एक बात बताओ कि पानी का लेवल अभी इदर जादा है कि ना है इस आर्म नें है left आर्म में पाने जदा हैר राइट साइड वाला के BE upon का पाणी का जैसी आम इसको नौब को खोलेंगे लेवल लेगा इसका लेवल जब पर बराबर हो जाएगा अगला पिक्चर जो अगर हम यहां पर सोचें भी ताम को अगला आइधर अइसा ही पिक्चर दिखेगा थे इधर पानी ज़्यादा है, इधर पानी कम लेवल्स बराबर होगा, यह लिए कि दोनों का पोटेंशियल सेम हो चुका है, लेकिन अगर हम ऐसा एक सिचुशन क्रियेट करें, कि दोनों का कंटेनर का जो सेफ है, वो सेम ही ले ले, तब तो हम कहेंगे सर लेवल भी बराबर अगर आर्म का सेफ साइज सब सेम लेजे तब हम कहा देनर का पोटेंशियल तो बराबर होगे करेगा, यह बराबर होगा, वह ही हम यह कंडिशन लिये हैं यहाँ पर, कि हमने इस फेर लिया है, इडेंटिकल स्फेर, क्या लिखें यहाँ पर, दू बोथ आडेंटिकल स्फे अगर हम इसी में तो ऐसे हम नहीं करवा सकते हैं, क्यों सब? अगला है पर बाद ही कर रहेते हैं, यहाँ कोई सब लिखत नहीं है, अगला है हमारा पेर प्रोडक्शन क्या है? अच्छा इसको और समझाना है क्या? देखो, इनिसियल यह बोथ बोड़ी इस सेपरेटेड, है ना, वेर बोड़ी वन इस हवाँ पॉजिटिटिव चार्ज अगला है पेर प्रोड़क्शन क्या है, अगला है पेर प्रोड़क्शन क्या है, यहाँ पर गामा फोटोन है, फोटोन is the energy, क्या है? यह एनर्जी पैकेट है, यहाद है है एच नियू, यहाद है? अरे गुनले, एच नियू पड़े होगी नहीं पड़े हो, एच नियू हो, एक गामा फोटोन अगर है है, यह फोटोन को अगर हम नियर नुकलियस के नजदीक में लेके जाते हैं, तो वहाँ परसी है एक इने essay responds book. Intimatter version of electron यह, जिसको positron का रह है, यह बंका है. अदिहान से दिखो ऊपर में mass को दिखाते हैा, किसको दिखाते हैं? Senior इचे में चार्ज को दिखाते हैं तो एनरजी के पास ना तो मास है ना ही चार्ज है तो बाद में स्थिपों मास निए重要 encantation गिरा फिसका भी है साथ ही साथ पापिण गстиटा माइनस्के Bak crispy गदे कोिंस वान ऐला जिरो मिला? Yes, sir. आवाज नहीं आ रही है? आवाज नहीं है? Yes, sir. अभी ठीक है? आवाज, आवाज, आवाज. आवाज सब को आ रही है, अच्छी से? Yes, sir. Yes, sir. Okay. तो ऐसा एजूम किया गया कि matter version दुनिया में दो तरह की universe में हमारे दो तरह की चीज़े हैं. हमारे universe में दो तरह की चीज़े हैं. एक है matter और एक है antimatter. ठीक है? तो एक है matter और एक है antimatter. इस matter और antimatter के collision से एजूम करते हैं लोग कि energy निकल था और उसी एनरजी से देखो matter और इंटी matter का creation भी होता है ठीक है तो वही कहा रहा है कि अगर हम photon को nucleus की नजदीक में रखते हैं तो energy जो photon का होता है वो convert कर जाता है electron positron pair में अधिकत है हम इसनों पढ़ेंगे nuclear physics में पढ़ेंगे ठीक है या फिर higher studies में पढ़ोगे हम इसतना यहां सम्दोने force कर रहे हैं कि mass भी concert है और charge भी concert है को दिकत यहां था है कि अगला अगला है यहां से टेकनिकल इसू के साथ में पेर एनिहिलेशन ठीक है तो पेर इनिहिलेशन है कि इस वार अगर हमने यह क्या है मारा electron है क्या और यह क्या है मारा positron है ध्यान समझना यह बाद है ठीक है अगर हमने इस दोनों को nucleus के पास भेज दिया electron और positron को यह दोनों मिल करके देखो gamma photon बना दिया क्या बनाया gamma photon बना दिया समझ मेरा बात जो अभी पीछे था उसको थ्यान देखो इसमें पीछे में क्या था gamma electron बना रहा है अभी क्या हो गया electron positron gamma बना रहा है यानि कि पुरा थे वह ने टी डिग्री घुमा दिया नहीं जी yes sir yes sir अब याद करूए एक भगवान थे हमारे धरती पर आय थे उसका नाम था यी वराबर mc square देने वाले बबा कौन थे इन्होंने क्या बोला था कि energy और mass में एक relation होता है यानि कि हम mass को convert कर सकते है energy में देखो है mass दो mass मेल करके energy का नवरा रहा है यानि कि mass से energy बन सकता energy से mass बन सकता उसका एक best example था pair production और pair inhalation वैसे pair inhalation रिचर्ड फेमन घुमे थे इसको बहुत कमाल के physicist ठीक है इनको Nobel Prize मिल चुका है यह MIT यह professor थे बेस्ट टीचर इनको कहा जाता है ठीक है क्या कहाता है इनको बोला जाता है बेस्ट टीचर इनकी जो MIT में लेक्चर दिया था उस लेक्चर का इसके इस्ट्रेंट ने एक नोट बना दोके बुक चाप करके बेच दिया बैठ आरी बस समझें तो पेयर इनिहीलेशन पेयर प्रोड़क्शन का उल्टा है यह बात तुम लोग को आप ही हुआ कि नहीं हुआ हापया लोगा कि है सरो आरी बस न पने कहाना दै यह है अगर सो कि टो एंगेर का बजन 0 पोजिटोन का बजन 0 चार्ज हो गया माइन स्का चार्ज और पॼलस वन तैको सी बात रिचरण सब गोलने के नहीं मिला था बहुत लंबा विजिस उन्होंने बताया था जो कि हमारे स्कोप के बाहर का चीज है हमें सिर्फ यह चांदना थे इसमें से कि हाँ चार्ज करजट होता है को दिकत नहीं है नौ सर्थ अब आगे बढ़ें किसी को डाउट संकल बावु कोई दिकत है पीछे वाला में इसमें किभेर है L यहां पर गमा टूठ करके कि इलेट्रणय पोजट्रण बनाया यहां पर इलेट्र Himself पोजट्रणय में कि रगा में पंगा मद्या किम अतना जो हम इंगली इसका एक दब मोटा मोटा बात अगर तुब को बता है, सोच कि देखो एक बोडी है, तुम अगर कह रहे हो, कम इसको चार्ज कर रहे हैं, तो कही ना कही से तुम इसको इलेक्ट्रोन दे दिये होगी, या फिर इससे इलेक्ट्रोन निकाल लिये होगी, यह न दू तरीका है, इसको चार्ज करने का, या सर, अगर जैसे तुम इलेक्ट्रोन को दवगे, तो इलेक्ट्रोन के साथ हमें क्या होता है, इलेक्ट्रोन का तो भाई, बजन भी तो होता है, 9.1 into minus 31 kg, नहीं होता, तो सोच के देखो, कि जब भी हम इस पर चार्ज का मीनिमम में, मीनिमम जो चीज हो सकता है, चार्ज का, वो तो यह ही है, एलेक्ट्रोन के साथ ममास है, आरोज बहुता है, जभी चार्ज का ट्रांसफर होगा, कोई बॉडी多 हो नहीं सब्सक्राइब उनके है कि नीज चार्ज थो नीकत है ईटर्भी क्या अगले इसे अिसे तcommittee का समहन रहा है भी आरे मतरा वालम कंटेनर ना चाहिए法 तो तुम समान रखोगे कोई चीज़, मेरी पास समय ना रही है, हलो, लेकिन हाँ, इस बात से हमारा कोई मतलब नहीं है, कि कितना मास होना चाहिए, हम यह कहा रहे होगे, चार्ज को ले जाने के लिए मास की जरुरत है, लेकिन कितना मास होना चाहिए, इस से हमारा कोई लेना आदेना नहीं है, को शकता है कि हम कहा रहोंगे 10 km के body पर 2 kg का charge है 50 के या 20 kg के body पर क्या हम यह का देंगे 4 kg का charge होगा, नहीं होगा हम कह सकते हैं, हम अच्छ 5 तो 5 kg का charge है, कोई मतलब नहीं है लेकिन चार्ज होने के लिए, चार्ज रखने के लिए, मास होना जरूरी है, इसे समझ मेरा बात है, चार्ज को बैठने के लिए, to sit the charge, मास must be necessary, is that okay, but कितना चार्ज होना चाहिए, किसी भी मास पर इसे कोई लेना देना नहीं, कोई relation नहीं है, मेरी बात समझ में आई कि नहीं आई, ठीक है, बस यही कहाना चाहते हैं, और कुछ भी नहीं कहते हैं, कहाना चाह रहे हैं, ठीक है, हलो, समझ में आ रहा है मेरे बात, यस सर, बस यहीं है, इसमें कहानी और कुछ भी नहीं है, कोई दिकर नहीं है ना, नो सर, ठीक, अगला है हमारा, चार्ज पॉन्टाइजड होता है और इस पर बहुत सा निमरी कल बनाने है फूर तब बेसिक सा आप उनको बताते हैं अभी हम एक बॉडी लिये थे इस बॉडी पर अगर हम कहा दें कि चार्ज में को रखना है तो मैं एक ही रिटॉन को लाकर रखोंगे या दो ही रिटॉन को लाकर रखे जो बनेगा वो कितना होगा वान पॉडी सीक्स इंटू टें डिटॉन को लेके आये हो तो कितना बात समय है अगर हम मालत दू इलेक्ट्रॉन को लेके आये है तब इस कर्णिशन में चार्ज कितना हो जाएगा बताऊ तो इन हो जागा जी पलस या मैंस इतना तो गम या कुछी टाइप का होगा बात है अगर हम एक बॉडी लिए है न यह बॉडी लिए हम यह कह रहें कि इसमें से 10 इलेक्ट्रोन को निकाल करके यहां से यहां भेज दिये तो हम कहा देंगे सर इस पे जो चार्ज हो जाएगा 10 गुना 1.6 इंटू 10-19 को लंब क्योंकि इसको मिला है इसलिए खूस हो गया है निकेटिव चार्ज दे दिये और इस पे गम हो गया है इसका किदर हो जाएगा 10 इंटू 1.6 इंटू 10-19 को लंब किसमें होगा फ्लस में चार्ज हो जाएगा कुछ सवाल है मेरी बात समझ में आई की नहीं आई यस समझ आ गया है तुम अगर एक लाख इलेक्टोन को इदर सुदर कर ट्रांसपर को यह फ्लस में आप लूट इंटू इंटू को लंब का चार्ज स्वाएगा ना जो कि मिनिमा में चार्ज पोसीबल इतना से ही हो सकता है कि तुम को कम सकम एक इलेक्टों को तो निकालना ही पड़ेगा इदर सुदर तभी तुम किसी बोड़ी पर मिनमां चार्ज भी पाल कर इस ने बारे में सबसे पहले जो कि इसको किया था मिलिकर ने हम लोग इसको अच्छे से कैसे मिलिकरने इसको बताया था कोई धिक्त नी है हम इसको पढ़ेगे कोई सवाल ने है आत्रेक अब इस पूरे कहानी में एक छोटा सा कॉंसेप्ट है जो कि आगे मिने गाहने को उम्मीद करते हैं यहां पर आएंगे अब इस पर आएंगे अभी हम पहले फिर से यहीं परसीड करते हैं यहां पर इस प्षटा सा पॉइंट लिखा है दियान से वेर क्यों बराबर एंगे अभी हो जागा दो एंड जितना नमबर अपर अपर तुम ट्रसफर गर रहे हो और यह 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 का वैली उटा है यह का वैली का वा इस अगर कहीं लिखा हुआ है नॉट इलक्ट्रोन कि मतले ही इस शींबल अव दिसमच अमोंट तो चार्ज अफिल अप्रों नहीं इस सिंबॉल का वैल्यू है है यह जार्ज करिए है अब यह जार्ज मेरा निगेटिव तो मैंनस में लिखनी है तो पुलस में इस प्रोटोन के लिए भी थो है प्रोटोन का भी तो चार्ज य तो पर न ही होता है? Yes, sir. आया होता है? Yes, sir. ठीक. यहां पर लिखा है? Where N is integer. N कासा होना चाहिए? Integer होना चाहिए. N कासा होना चाहिए? N कि मतला सर आधा गोई LATOR ने दर्स बढ़ूज गोजगे, आधा इलटर नस्ता में को खा गया, अधिया इदा आप पूरा नहीं मिलता है ना खाया हुआ एपल मिलता है एठाए जी यहस वैसे ही जी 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 अधिया वैसा नहीं होना ची आप पूरा पूरा बात होना ची जी जी इने कि साघे पौंच- साठे पौंच-गोई-ट्रोन इदर से उदर भेज दिया ऐसा और भी जाएगा तो 5-6-7 ऐसा ही होगा को दिक्त है मेरी बात समझना रही है अब इसमें यह जाता है इस वर्ड में इस्ट्वट को थाए जाता है वो एक दम पुरा बाहियात सा वर्ड है, लेकिन हाँ लोग पसाते हैं, उसको अतिहान समझते हैं, कुछ है नहीं, मैं पता नहीं क्यों लोग फसते हैं, और फसाने वाले को भी क्या मज़ा आता हैं, कहया कि मैक्रोस्कोपिक लेबल पे हम क्यों बराबर एनी तो लिख सकते है साधे 5 लेबल पर नहीं लिख सकते हैं, इसका क्या मतलब हैं हम कोई सेंस में ने समझेंगा है, ठीक है, पहले बात समझो हम बोले क्या, कहें हम मैक्रोस्कोपिक लेबल बयाने के, हम बोल रहें कि सार, पांच इरफ्टॉंट को लेके गया है, ऐसा नीच अगर हम क्यों बराबर लिग दें 95E सही है क्या गलत है सही है लेकिन अगर हम बोल दें कि कहीं पर साढ़े पांच लाख इलेक्ट्रोन को लेके गए हैं साढ़े पांच लाख इलेक्ट्रोन लेके गए हैं यहां तो 5.5 दिख रहा है न सर येस सर तो क्या ये ये लिखना गलत है की सही है गलत है सही है सही है समझ महा रहा है समय जब सही जैसा है स्ट्वेंड हलो किसको किसो गलत लग रहा था तुभी लोग के लिए इसा बात होता है अरे, साधे पॉच लाक एल bet पे ईलक्टोन हे रे यह नहीं कह रहेंगे। सवा दू करोड ऐने इल अच्छी बात हैं किया तो क्या सराथ थैसा नहीं किते हैं यह कई। अची क्या कर चोप्रू एक डिपने अच्छी लाक रखेंत मैं डिगते हैं जी मतलब नतयुे सरेनी पांधित chains आधिक कैसे हुआप़ी अच्छी जी कह सोथी आधि। कि यहां से यह क्यों बोल रहे हो सबाद इतना समझदारी है हमको गा इतना बात हम अपने से बोल सकते कि यह कि जान मुद्छ सकते हैं इसमें कोई मतलब इन्लोजिकल बात है कि इस पर डिस्कुस करना पागलपन है की नहीं है यह सर्निय कि एस बड़ा इंट्रेस्ट ले लेकर इसको बड़ा है तो ठीक है तो ठीक है अब करें टोटल नंबर अपिर ट्रोंड इन वन कुलंब इतने हो जाएंगे अब यह कैसे निकालोगे तो हम इस पर फ्राजर इधर बना दें इधर ही बना दें यहां दिखा है तो हमको पता है कि क्यों क्यों पराबर यही होता है क्या है इतना लोट मिले लेकर इसको सिंपनी सबस्ते है एक बात बोले क्या कि सर एक 1.6 x 10-19 कुलंब जो होता है इस दा चार्ज अन वान इलेक्ट्रोंड कहसते यह बात एक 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 पर इतना हीना चार्ज होता है आरे बुसमें यह फिर हम इसको कह सकते है कि इसी पीज़को हम हम इसी चीज़को क्या बोलते हैं रैसे गो ऑडिट्र मन टीकर रिन होगा यह मैनस 19 को उपर बेज़ दे, तब पलस 19 बाइ 1.6 हो जाएगा, उसको उपर में 10 इंटू 10 रेस्टुट पार 18 बाइ 1.6 निकाद हमको दिक्कत नहीं होगा, तुम लोग को भी नहीं होना ठीक है, अरे 19 को जीरो है उपर में, अभी देपर कितना होगा, 18 और 10 को जीरो भी है, एक पॉइंट उडाकर पर बेज़ दो कितना होगा, 100 इंटू 10 रेस्टुट पार 18 बाइ 16 हो जाएगा, इसको डिवाइड करो जाएगा, 16 इंटू 16 से 100 को डिवाइड करो जाएगा, बोलो तो 6.25 मिले नहीं मिलेगा, अरे मिलता है, कल तक किये था, कल तक तो आया था, आज यह आई जाएगा, तो यह हमकार है, कि total number of electron in one column of charge is equal to, क्या बहुत बड़ा mathematics को बाइद ही है, समाझ में आगे है, लेकिन पता होना चाहिए, कितनों electron है, लेकिन बहुत imagine करके देखो, सबाच्छे electron है के सबाच्छे, कितने electron है? कितना electron है, सबाच्छे electron है, सबाच्छे into 10 to the power 18, यह trillion से भी बहुत ज्यादा होगी है, अगला property है, हमारा चार्जिक, इस इन बेर, हाँ, बुटियून सर, बुटियून सर, तो कोई-5 electron कैसे दे सकता है, अरे हम N के जगह पे-5 एक इंटीजर है, तो चार्ज तो यहाँ पर मैनस भी हो सकता है, यह जो है, यह जो है, उसका value यह है, लेकि 400 negative भी होता है, तो negative कि तुम यहाँ मैनस में 10e करोगे तब मैं तुम को मैनस में charge मिलेगा, जैसे कि यहाँ पर दो यहाँ तो यहाँ पर तेन electron आया, तो आया, यह खूस हो गिया, तो खूस की खूसी के लिए क्या लिखेंगे है, मैनस में 10e के जगह पे इतना, इसने 10 electron दिया, बैचारा गम में, सॉरी, गम में चला गया, तो गम के लिए क्या करेंगे, प्लस, यहाँ पहले बता चुके हैं, गम के लिए प्लस भूखेंगे, यहाँ n तो number denote करना है, सर, नहीं सर, n is an integer, an integer है, सर, तब भूखेंगे, तब भूखेंगे, तब भूखेंगे, और इंदिजर हमारा, बलस मेंस, दो number, अथिकत है, नो सर, अभी आया समय में, यह सर, अलोजिक लगा करके करना है, जी वह तना भी प्लस मेंस लेकर के चला होगे, तो फिर प्र चच्डा होगे, अलेकर अपन दिम अगला पॉइंट है, अब अगला पॉइंट है, अब अगला पॉइंट है, अब इन वेरियंट का मतलब होगे है, कि चार्ज जो है, यह एक डिफ्रेंट सापों से ध्यान समझता है, अगला पॉइंट है, अगला पॉइंट है, अगला पॉइंट है, अगला हम बोल दें कि वेलो सिटी जो है, मतलब हमारा बहुत ही कम है, जाने लगे कही पर, तो मेरा क्या बजन बढ़ जाएगा, क्या? ऐसा होता है क्या? नो सर्थ तुम घर से निकलते हो, शाट किलो के कोचिंग में आते ही, या पर टेपू के जब बैठे रहे तो सो किलो को जाते हो क्या? नो सर्थ ऐसा तो नहीं होता है यहां पर नहीं होती है, जब स्पीड अप्रोच करने लगे लाइट का इसमें, तब मामलाब आना अलग हो जाता है जैसे अगर हम बोलने कि वेलोसिटी मेरा माल लो कि C by 2 है अगर वेलोसिटी स्पीड अप्लाइट से जस्ट आधा है तब देखुद मास कितना हो जाता है M बराबर क्या जाए M0 by root over 1-c2 by 4c2 ऐसा कुछ आए गया यह सर् कट जाया ना देखुद क्या आगया 4 यहने कि 2 M0 by 4 में से एक चला गया 3 root 3 ऐसा कुछ आए गया yes sir और अगर हम यहां से solve करें इस चीज को यह कितना आ जाएगा जी 2 divided by 1.732 लगब लगब 1.52 क्या स्पास में रहा है 1.52 times of M0 हो जाएगा यहने कि लगब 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 समझें कि 1.5 गुना हो चुका है उसका बजन यहने कि अगर वह आदभी 60 kg पै तो 90 kg के आसपास में उसका बजन हो जाएगा लेकिन उसको वहां तक पहुंचने के लिए उसको light के speed से just आधा speed चलना पड़ेगा और अगर वह light के speed चलेगा उसका बजन infinity हो जाएगा अगर हम यह कहाँ देख अगर उसका speed velocity जो है वह light के speed के बराबर है तो mass क्या हो जाएगा infinity हो जाएगा देखो आरे बसमें अरगों जी हाँ अरगों जी हाँ अलो यह सर सबको ने समझा रहा है क्या आगे है सर समझे अगर वेलोसिटी हमारा velocity हमारा एक range में है 10 meter per second है तो हमारा जो normal speed है हमारे मास में पड़ा है हम तो बता रहे हैं तो तुमारा speed से भी आधा है तब जाकर के तुमारा बजन डिर्ड़ होना होगा otherwise ने होगा और अगर light के speed तो तुम अप्रोच करें लिए तम तुमारे मज़न इफिनिटी हो जाएगा वजिकरिन है यह बजन के साथ में खेरा लिकिन यह मामला हमारा charge के साथ भी नहीं है, charge ऐसे नहीं बदलता है, charge normal speed पर भी जतना होगा उतना ही लाइट के speed चलने वाले मास के साथ में बदलता है इसी बदलता नहीं है मास के साथ इसी बात को यहां पर बताया गया किसी भी frame of reference कर भी डिपेंड नहीं करता है speed के साथ में बदलता है frame of reference अनलक पड़ चुके न इनर्सियल frame, non-innertial frame बढ़े हैं न the non-innertial frame में the non-innertial frame में देखने का नजरिया बदल गया था न किसी भी चीज का याद है yes sir zero force लगाना पड़ता था न yes sir पापी सर बताओ निदे yes sir yes sir yes sir yes sir no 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 yes sir no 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 चार्ज का स्पीड के साथ में कोई लेना देना नहीं है, स्पीड बढ़ा होगे, तो भी हमारा चार्ज सेम रहेगा। यहां तक कोई सवाल किसी को मिस्वी बोलते हैं इन वेरियेंट है चार्ज हमारा। लेकिन यह प्रोब्लम दव होता है, जब एक सवाल पूछ जाएगा क्यूबा M के बारे में कया ख्याल है। कि सर्थ क्यू तो बदल नहीं रहा लेकिन स्पीड के साथ में और चार्ज तो मास्च पे स्टिक करता है। इसको तो बैटना पड़ेगा चाब मास के साथ में स्वेटेट。」 अगर मास दोड रहा है, यह मैं मेरी बात समझ मेंहें कि नहीं है. यह यह लाइन समझ मेंहें कि नहीं है, अगर हम कहा रहे कुई चार्ज भाग रहा, तो ठीक है, चार्ज नहीं बदलेगा, सर मास तो बदल रहा होगा, अगर लाइट का स्पीर अप्रोच करवा दीजेगा उसको दीजेगो, यही बात सवंग आ रहे ना, यह सर, तब तो फिर मामला खराब हो जाएगा उसका, तब तो फिर क्यूबा एम, जिसको कि हम क्यूबा एम को बोलते हैं, जिस स्पेसिटिक चार्ज क्या हो जाएगा, जिस स्पेसिटिक चार्ज क्या हो जाएगा, जिरो की तरफ अप्रोच करेगा, आरे बसमझेे, अगर नौर्मल स्पीड है, बेलोसिती, इस स्पीड अप्लाइट से से बहुत बहुत कम है तो क्यूब आयम पे कोई फेक्ट नहीं पड़ेगा ना चार्ज बदल रहा है ना मस पड़ेगा लेकिन अगर वही चार्ज लाइट के स्पीड से भागने लगे चार्ज तो नहीं बदलेगा स मास बदलेगा इनिफिनिटी की तरफ तो क्यूब lawa म समें मिल्यूपक अपरोच करेगा जर की तरफ रिव शुद था. इसका मतलब ही फुद इम कॉंसें नहीं रहा ना अ the charge density, जिसको वोई QYM बोल रहा है ना, the charge density और mass of the body depends on the speed. कोई सवाल, क्या दर को दिकर रही है ना? फिर से बोलें, फिर से बोलें इस पूरे तभानी को. पढ़ा है आगे? यस सर्थ ये, अगर एक charge है, हम लोग पहले पढ़ चुके थे, ये ये अलेक्टिक फिल जन्रेट करता है, याद करों सुबाद में बतायते हैं, कि stationary charge यानिक रुका हुआ charge electric field generate करता है है ना, यह electric field generate करता है अपने चारो तरफ IC, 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 है ना, यह अपने चारो तरफ electric field generate करता है 3D space में, तो कोई सवाल? और यही charge अगर move करेगा constant velocity से अगर velocity इसका constant है तब यह अपने चारो तरफ magnetic field बनाता है, क्या बनाता है? magnetic field बनाता है, यह अब लोग पढ़ चुके हैं पिछले क्लास में अब ही क्या है हमारा, यहाँ पर यही चार्ज अगर velocity constant नहीं है, velocity increase कर रहा है यह decrease कर रहा है यह electromagnetic wave generate करता है और यह उस पौंग में energy radiate करेगा, energy electromagnetic radiation के रूप में निकालेगा आरी वह सुम्झें, electromagnetic radiation के से electric field ऐसे ऐसे बनेगा electric field बनेगा और ऐसे ऐसे magnetic field बनेगा वदिकत है, electromagnetic radiation के रूप में यह energy release करेगा वदिकत है? यह तीन प्रोपरटी है, यह बात पता रहा ना चीए, रुका हुआ charge, electric field generate करता है, भागा हुआ charge यह यह constant velocity सा वदिकता हुआ, magnetic field generate करता है, और वहीं पर अगर चार्ज एक्सलेरेट कर गया, चार्ज क्या कर गया? एक्सलेरेट कर गया, यानि वेलोसिटी सा कॉंस्टेंट नहीं रहा, है ना? तब ये क्या करेगा? इलेक्रोमाइगनेटिक वेव जेनेरेट करेगा, कोई सवाल? और अपना है कोई भी मैटर हम था हम अमरे नुपलियस के अंदर में दो चीज वाता है प्रोटोन और नुटोन एक चीज समझ लो हम तुम लोग में से कितने लोग ये सोचते हो कि इलेक्ट्रोन प्रोटोन और नुट्रोन तीनों भाई भाई टाइप का चीज है मतलब सब एक ये विरादरी का है जैसे हम नहीं समझ मैं रहा हुआ हम करते हैं ये इतना समझते हो कि सेल समझ माता है नुझी अरे स्ट्रॉक्ट्ट्रल एं फंडामेंटल यूनिट अप दे बोटी येस सेर बाई लोग जी बने सेल किससे बनाए ते मॉलिकूल से बनाए मॉलिकूल किसे बनाए जरे एटम से बनाए और एटम किसे बनाए दर पेन से बनाए रफ्रटोनिट्रोन से बनाए जैस से इस में कोई सवाल किसी को नो सर्थ जानता है क्या है रिटकत पता है क्या है तिकत पता है क्या है जो हम ऐसा बोल रहना लुकत दिनी पर है जब लोग ऐसा सुचते नहीं किया रहा है तो यह जो है कम सकम 200 प्लस करके है ग羽े अन्दमिंडल पार्टिकल ही ठीक है एकूर्ट सुंच ना कर मूजा है क्युए है कि कश बडम वल्दो अब जब हम बोल रहें कि fundamental particle proton और neutron नहीं है उसको थाम से समझ लो यह प्रोन fundamental particle है proton नहीं है proton और neutron जो होता है यह एक लेवल अप का चीज है सब्सक्राइब करो कि electron अब quark, down quark, neon यह सब भाई-भाई है सब एक लेवल का चीज है इससे एक लेवल अपका चीज है proton और neutron यह प्रोटोन जो होता है यह quark से बना होता है तो दिकत है किसे बनाता है यह देखो आंदर घूज गया है अब बात को, atomic structure में तुम लोगों ने पढ़ा होगे कि atom proton, electron, neutron बना है यहां तो तुम लोगों जानते हो ना यह सर्थ हम प्रोटोन को एक हथोड़ा मार दिये जब वो तूट गया तो हमको अंदर में दीखा quark, क्या दिखा? उखा, वह एक प्रोटोन के अंदर में दो up quark होते हैं और एक neutron के अंदर में दो down quark होते हैं और एक up quark होता है इसका चार्ज होता है आप को इसका चार्ज प्लस पे 2 by 3 E है देखो चार्ज मेरा पैसा है देखो ध्यान से क्वान्टाइस्ट है क्या नो सर्थ है क्वान्टाइस्ट में दो चार पॉंट छे साथ नहीं है वह तरह से प्रोपर्टी के तरह नहीं आया नहीं आ रहा है नो सर्थ है ठीक है हमारे लिए 11 वल्ड पर सही है लेकिन अगर तुम रियल वल्ड में बात करोगे तो अब समझना रहा है गलक स्रथ चीजे है अधिकद 12 में मानना पड़ेगा क्वान्टाइसन होता है ठीक है तो अभी क्या हुआ यहां पर कि अगर प्रोटोन को देखा गया क्या है उसके प्रोटोन के अधर मेंゃ दोजां और याँ दानफ प्रोटोन में क्या है बहलो दो इस ब्लस में 2E 83 और दानफे घ्रव फंप स्पाक्वह शोंगं मैं मैं बप्रोस में कितना ओता है यह होगा न आ नूट्राइब में होता है एक up-park और दो down-park एक up-park मतलब प्लस में 2e by 3 और मैनस में e by 3 और मैनस में e by 3 यह बात सबझ में आ है की नहीं आ रहा एक neutron में ना, दो down-park और एक up-park कितना होगे दिखो तो, मैनस में e by 3 जीरो होगे गया यास सार तरप नीट्रान का उचार्ज ही नहीं होता है? अब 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 प्रोटोन के अंदर में जुछ धिखा है क्वार्ब होता है दिक्कत क्या है पता है एक चीज यहां लिखा word Gluons कुछ लिखा है Gluons? यह Gluons होता है यह यह बीच में इधर सीधर करते रहता है, move करते रहता है, इससे जो ये down quark है, ये कभी up quark बन जाता है, और कभी up quark, down quark बन जाता है, इस दुईनों में interchange होते रहता है, और अपना इसका एक मामला दूसरे लेबल पर पहुंच गिया, इसनि हमारे syllabus से हमें सिर्फ समझ में आता है, प्रोटोन हमारे लिए fundamental particle है, कोई सवाल? नो, सर्थ. NCRT बस इस बात को छेड़ दिया है, तो इसलिए भी हम यहाँ पर छेड़ दिये इस बात को, कोई दिकत नहीं है, लेकिन हमारे किसी काम को यह प्रोलोर्जिक नहीं है, अधिकत? सर, तब तो प्रोटोन कभी न्यूटोन भी बन जाता होगा? क्या बात है, एकदम बनेगा, हम लोग सब बनाएंगे. कैसे बनेगा सर, इसमें सो, सर, दो अपपार्ट का है, इसमें दो डाउन पार्टोन है न, सर, ये न्यूटोन बनाना हैंने सर, बनना है न? यस सर. बनग ए सर, बन गया, प्रोटोन फूट गया सर, न्यूटोन और ये पोजित्रोन में, ये क्या है पोजिट्रोन हैंना? यस सर. और क्या हो रहा है सर यह आप सर पूरा physics को तबाह कर लिजेगा कि मिस्ट्री में क्या-क्या पढ़े थे क्या-क्या अर्मान थे हमारे नेट्रोन टूट रहा है सर यह देखिए आप लिट्रोन टूट गया सर साथ में एक और पार्टिकल निकालता है एंटी निट्रीनो इसको बोलते हैं यहाँ पर भी निकलता है निट्रीनो सब पढ़ेंगे सर नुकलियस चप्तर में आगे जिख्ञाई चप्तर में modern physics में कुछ भी हो रहा है यहां यह सडला गराए कुछ ही हो रहा है प्रेऱ्टों मेर्न बना रहा है, दोगो के अपना सब्सक्रान fertig, ≬ट है? मचस त? रहे कि यह नोगो लूपर दहुत्भाने के एक हमारा comprendre मास कंजनर्ड है कि नहीं है, रहे कि दानको दोनों केस सब्सक्राइड क्रेंड है? है है कि मास उपर उपर देख लो चार्ज नीचे नीचे देख लो ध्यान से सब कंजड है इतना बात समझ वारे सको अना इस वाल है आता है कि कोई सवाल है यह आता है कि नौट कुस्ट्र नमबर वन लेते हैं यह दाम बसी बाद करने है चलो लोग बनाना बना ना स्टाट करूए QoState no. 1, calculate… total charge on body when 200 electron is put into heat कितना होगा इस पे चार्ज जाली बताओ कि उपराबर क्या होता है फरूला एन यह होता है एन कितना हो गया 200 इलेक्ट्रोन के जगा पे 1.6 इंटू 10 मैंस में 19 को ना गया नो जगा जी और उस पे हम चार्ज डाले हैं खुष होगा से खुष होगा क्या होगा माइनस की प्लस माइनस क्या हम प्लस करें यस सर पैसा आपको देते हैं प्लस कितना होगा सर 320 910 मैंनस में 19 को लंग सही है क्या दे बोलो हाँ यज सर इसको माइनस में 3.20 10 रिषवाद 2 लिख सकते हैं क्या इस इस हिसे को कम से कम 12 19 देखो तहा सर कितना हाए माइनस में 3.20 10 रिषवाद 2 मैंस में 17 को लंग एकदम बच्चा के तरह बता रहे हैं A, B, C, D टाइप का बनगे है ना? कोई दिक्कत नहीं है ना सबको? No, Sir यह IIT दोजार पच्टर में है वो कुस्षिन है, अगला कुस्षिन पढ़ते हैं यादे केलिसियम कितना नमबर को होता है? 20 20 पता है ना? केलिसियम जो होता है अपना प्यारा दुलारा 20 नमबर पर होता है इसका बजन जो होता है वो पोटी होता है, ना? तो हम क्या बोलेंगे? कि 40 ग्राम अफ केलिसियम एस 6.022 इंटू 10 इस तो पावर 23 पार्टिकल कह सकते है यह बात अरे 40 ग्राम केलिसियम में इतने पार्टिकल तो होंगे ही ना? केलिसियम के? इसमें कोई गलत बात बोल जियें के सही बात बोल जियें? अलो? यह सर् यहां ता ठीक है ना जी? यह सर् यह सर् 200 ग्राम में कितना हो जाएगा? 6.022 इन्टो 10 इस तो गार 23 इन्टो 200 अपान 40 याने कि 5 इसे मल्टिप्राइब रहा है 5 इन्टो 6.022 इन्टो 10 इस तो गार 23 पार्टिकल सी ये का आ रहा है ठीक है? यह यह इतने तो सी ये है अब हमको एक बात दिख रहा है कि ये क्या कैल्सियम पे दो तो को गम है है क्या? ये सर तोटल जो गम है तोटल गम आप कैल्सियम वो कितना है? तोटल चार्ज बनाबर क्या बोलिएगा? है न तो इतने हैं न? या मुँ से जाग निकलने लगा सर अब तब ब्यहाओं सो जाएंगे सर या सो ठीक ओ हो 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 और इस दोनों का मल्टिप्लाइ करते कितना मिलता है सर एक फैराडे याद है? ये सर और इसी को लिख सकते हैं क्या? 96,500 कुलम्ब यहाँ सो गया? 96,9.65 इंटू 10 देश्टी बावर 5 कुलम्ब सही है क्या? ये सर मज़ा हुई याद? ये सर आगे बढ़ा जाए किसी को कोई डाउट है, तकलीप है, प्रोब्लम है, कस्ट है, परिसानी है नव सर क्या हम बनाएं कि तुम लोग बना लोगे? बना लेंगे सर ये हुई नब बात क्या करें, जो लोग सवाल बनाते हैं क्या है लिखा हुआ, यहाँ पर कल्कुलेट टोटल चार्ज और अच्छे इस्टार्ड करें वैसे ही हम ऐसे भी कोल सकते हैं, टोटल जो क्या लिख रहे हैं जो 56 नमबर पर आईरन होता है ना इसका मतलब क्या हो जाएगा बोलो टोटल पार्टिकल कितने हैं यहाँ पर कितने हैं बताओ अधिश्चे एम बता चुके हैं बाई कैसे निकालेगी है यहां यहां ते कोई सवाल इवन केमेस्ट्री तुम लोग का आता हो गई ता तो आता हैं कितने प्रटिकल है आईरन के और हमको बननाना एफीद्धीरी प्लस तो भाई तोटल फैश्चे अ गशे अधी आप अधि कितने हैं, है न, वो form Fe 3+, कितने बनेगे, तो 3 से multiply कर दो, आरे बस मज़ में गूने आया, अरे एक iron में, एक iron में, एक iron में तीन तीन गम है, तो हमारे पास तोटल इतने पार्टिकल है, तो 3 से और multiply कर दो, तो टोटल अगर हम इसका 100% इड़क्टो निकाल लेते, जिससे कि ये F3 प्लस बन था, तो कोई दिक्कत नहीं था, इतना ही नहीं होता, लेकिन कहा रहा है, सब 10% निकाल लिया आप, है ना, इसका सिर्फ 10% निकालने क्या, जितना भी है, टोटल का 10% हो गयी है, तो टोटल चार्ज कितना हो गया, बोलो, N, E, N कितना हो गया, ये ना, 3 इंटू, 10 इंटू, 6.022, इंटू 10 इंटू 23, इंटू 10 बाइ 100, जो कि N, E के जगह पे, 1.6 इंटू आज में, 19 कुन रहा है, दोको आप मल्टिप्लाइब अगर एक मीरन करते है, और इस दोनों का मल्टिप्लाइब करते हैं, एक फैराडे, और ये तो गया, इसका मतलब ह हो गया, 3 इंटू, 96,500, बागी मल्टिप्लाइ करोगे, इतना कुलम तो आही जाएगा, क्यों सवाल? नौ सर्थ, तो आप अच्छा, पॉन्टाइजेशन से आप सवाल बन जाएगी ने बनेगा, बनेगा, एक सवाल तुम से पुखेगा, कि, अबलब ऐसी इंप्यधंगा सवाल है, तुम से हम अम्मीद करते हैं, कि बन जना चीए, क्यान, तो 4.8 इंटू 10 अच्वा आउ माइ कितना, 25 कॉलम्ब ऑफ, चार्ज, पॉसिबल और नौ, कितना हो सकता है कि नहीं हो सकता, तो हमको पता है कि Q बरावर क्या होता है, N ही होता है, तो चार्ज दिया है निसने जी, कि नहीं दिया था, 4.8 इंटू 10-25 बरावर N इंटू 1.6519, बिख देखते हैं, ये तो 3 हो गया क्या, ये सर, यहां से N बरावर क्या दिख रहा है, 3 हो 10 रिस दो आप माइनस में, 6 क्या, ये सर, क्या ये पॉसिबल है, ये नंबर N के लिए पॉसिबल है क्या देखो तो, नो सर, नो, नो सर, नो तो इंटेजर होना चीए, ये तो 3, 2, 10 लाख क्या सपास में आ रही तो बै तो हम इसको अग अगला पीडिया पी दिखा देते हैं तोब आसा ठीक है बना हुआ है हम इसको इसलिए नहीं भेज़े हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि तुम लोग बहुत सारा चीन दिखना पड़ रहा है तो तुम लोग को बहुत दिक्कत हो रहा होगा अग गीश में continue करने करिये तो अगला है हमारा method of charging ठीक है चार्ज कैसे करते हैं को दिखते हैं ना लोस्ट